स्वागत है, मैं हूँ हमवीर सिंह। आज हम जानेंगे हमारे देश में महिलाओं की सुरक्षा को देखते हुए एक बहुत ही अच्छा कानून पास हुआ है सुरक्षा की दृष्टि को देखते हुए। उस पर बात करेंगे कि, कि कुछ महिलाएं उसका दुरुपयोग भी करती हैं, आम जनता की क्या राय है उस पर। मैम आपका स्वागत है।
नमस्कार।
ये जो कानून पास हुआ है महिलाओं की सुरक्षा को देखते हुए, लेकिन कुछ महिलाएं उसका दुरुपयोग करती हैं, इस पर क्या कहना चाहेंगे?
उम, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि अगर महिलाओं के लिए जो ये कानून पास किया है वो बहुत अच्छा भी है और महिलाओं के फ़ेवर में लाभदायक भी है। लेकिन अगर ये महिलाओं के लिए कानून बनाया गया है तो मैं उन महिलाओं से गुज़ारिश ये करूँगी कि जो सच में एक शोषण और मानसिक प्रताड़ना और जो घर से घरेलू हिंसा से प्रताड़ित होती है, तो उनके लिए अगर ये कानून बनाए तो उनको ध्यान में रखते हुए महिलाएं जो कि इस कानून का गलत फ़ायदा उठाकर दुरुपयोग करती हैं, वो ऐसा ना करें। क्योंकि इसमें क्या होता है कि जो महिलाएं सच में प्रताड़ित हो रही है तो ये उन लोगों के साथ भी नाइंसाफ़ी होगी कि उन लोगों को न्याय नहीं मिल पाएगा। और कई लोग, ऐसा नहीं है कि पुरुष गलत होते हैं या महिलाएं गलत होती है, पुरुष भी कहीं गलत होते हैं, महिलाएं भी गलत होती है, लेकिन कहीं-कहीं महिलाएं भी गलत होती हैं जो कि इस कानून का दुरुपयोग करती हैं। तो कोई अच्छी फैमिली होती है, कोई लड़के होते हैं, कुछ होते हैं, किसी भी केस में वो महिला महिलाएं उसको ख़त्म कर देती है, उसका करियर बर्बाद कर देती है। तो मैं अपनी बीइंग एक महिला होने के नाते मैं ये कहना चाहूँगी कि इस कानून को मद्देनज़र रखते हुए यदि हम महिलाओं के लिए कोई कानून बना है और हमें ऐसी महिलाओं को अगर उनसे फ़ायदा है जो सच में ऐसे शोषण का, कहीं हमने निर्भया केस देखे, ऐसे देखे, उनका उससे वो मतलब उनको एक लाभ मिल रहा है कि न्याय मिला हमें, निर्भया का हमने जैसे केस देखा हमें न्याय मिला, तो लड़कियां उसका गलत दुरुपयोग ना करें और अननेसेसरी किसी भी युवा को ऐसे ना फंसाए कि जिससे उस अच्छे व्यक्ति का करियर बर्बाद हो जाए।
क्लोज लेना, क्लोज मैम का। जी thank you.
Thank you.
आपका क्या नाम है धर्मेंद्र जी?
मेरा नाम धर्मेंद्र भैया है और मैं नोएडा से हूँ।
जी जी जी।
जी।
तो ये जो कानून के विषय में आप क्या कहना चाहेंगे? महिलाओं की सुरक्षा को देखते हुए कानून पास हुआ है, हमारे देश में कानून है बहुत सख्त, इस पर क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, मैं केवल इतना ही कहना चाहूँगा कि ये जो कानून है बहुत अच्छा है और नारी शक्ति हमारे लिए सर्वश्रेष्ठ है। लेकिन जो मैं भी एनसीआर के ही अंदर रहता हूँ, दिल्ली, नोएडा, गुड़गांव, गाज़ियाबाद सभी जगह घूमता हूँ, लेकिन वहाँ हम देखते हैं कि कुछ महिलाएं इस तरीके के कानूनों का नाजायज़ तरीके से फ़ायदा उठाते हैं। और आज का समय वो है कि महिला और पुरुष दोनों बराबर के हैं, सब जगह उनको बराबर तरीके से आंका जा रहा है। जो काम पुरुष कर रहे हैं वो काम महिलाएं भी कर रही हैं, लेकिन कई सारे ऐसे केस सुने होंगे आपने कि किसी अधिकारी को या किसी समाज सेवी को हनी ट्रैप के मामले में फंसा दिया जाता है, या किसी कोई कमज़ोर घर की लड़की है उसकी शादी कर दी और वो वहाँ एडजस्ट नहीं हो पा रही, दहेज एक रुपया का भी नहीं लिया है तो दहेज एक्ट लगा दिया। मेरा सभी देशवासियों से और आप सबसे यही कहना है कि कोई भी कानून हो एक तरफा नहीं बनाना चाहिए। सबसे पहले क्या मामला है उसकी जांच की जाए, जांच के बाद जो सबूत हमको मिले उनके अनुसार कार्रवाई की जाए। वो चाहे महिला दोषी है तो महिला को भी सज़ा मिलनी चाहिए और पुरुष दोषी है तो पुरुष को भी सज़ा मिलनी चाहिए।
जी धन्यवाद। आपका क्या नाम है?
सर मेरा नाम जीतू राज है।
अच्छा जीतू राज जी, जैसा कि हमारे देश में महिलाओं की सुरक्षा के लिए कानून बना है और लेकिन कुछ महिलाएं उसका दुरुपयोग करती हैं, इस पे क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए मैं इसमें इस यही कहना चाहूँगा कि मतलब जो भी हम कहीं पे भी किसी से बात करते हैं और हमारे जो ये कानून जो बनाया गया है तो अच्छी बात है, महिलाएँ भी इस इसमें अपने आप को सुरक्षित महसूस करती हैं, है ना? तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि बस अपने इसका गलत फ़ायदा ना उठाया जाए और पुरुषों को भी पूरा उतना अधिकार दिया जाए कि हाँ भाई जहाँ वो सही है तो वो सही रहे। कहने मतलब तो जैसा कि हमारे धर्मेंद्र भैया जी ने बोला तो मैं उनकी काफ़ी बात से सहमत हूँ।
अच्छा कुमार सौकी।
जी।
अच्छा सौकी साहब, ये हमारे देश में जो कानून पास हुआ है महिलाओं की सुरक्षा को देखते हुए सख्त कानून बनाया गया है, कुछ महिलाएं इसका दुरुपयोग कर लेती हैं, इस पर क्या कहना चाहेंगे आप?
सर ये कानून जो बनाए गए हैं मेरी समझ से तो बाहर है, क्योंकि औरतों को ज़्यादा बढ़ावा मिल गया है है ना? अब कई लोग कई स्त्रियाँ होती हैं, मर्दों का शोषण कर लेती हैं तो वो चीज़ गलत हो जाती है।
अच्छा, आपकी राय में गलत है।
ये गलत है।
Thank you.